बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन आज के हमारे विशेष कार्यक्रम में। आज विशेष कार्यक्रम इसलिए भी है कि आज हमारे एक जो लगातार दर्शक हैं, हमारे साथ हमारे कार्यक्रम को देखते रहते हैं, बने रहते हैं, उनका एक प्रश्न है जो बड़ा गंभीर है। हो सकता है आप में से भी बहुत से लोगों के मन में इस प्रकार के प्रश्न उठते हों। वीडियो को स्किप ना करें, लगातार सुने, समझें और देखें। एस पी पी जो इनका नाम है यहाँ पे यूट्यूब पर आ रहा है, आप कमेंट बॉक्स में मैं जो उनका कमेंट है वो उसको मेंशन कर दूंगा। मानसागरी पर यह लिख रहे हैं कि ग्रंथ, यह ग्रंथ है या क्लेश है। सूर्य, चंद्र, बुध और शुक्र की युति की वीडियो पर यह कमेंट कर रहे हैं, क्योंकि सभी युति जो ग्रह की युति होती है उन पर मैं लगातार आपके साथ चर्चा कर चुका हूं। जितनी भी ग्रह युति हैं, चाहे दो ग्रह, तीन ग्रह, चार ग्रह, सभी युतियों पर वीडियोस आपके चैनल पर उपलब्ध है अध्यात्म ज्योतिष पर। अगर आप भी उन्हें देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। तो उन पर उन्होंने कमेंट किया है कि यह ग्रंथ है या क्लेश है। आचार्य जी आपने कहा, क्योंकि मैंने जब वो वीडियोस बनाई थी तो मानसागरी के आधार पर ही बनाई थी और बहुत छोटी छोटी वीडियो है, कम लगभग दो तीन मिनट चार मिनट की लॉस, इससे ऊपर नहीं है। तो उन्होंने कहा कि आचार्य जी आपने मानसागरी को मेंशन किया है, मैंने उस पर नाम लिया था कि मैं मानसागरी के आधार पर यह बता रहा हूं, और उन्होंने कहा कि मैंने मानसागरी पुस्तक पढ़ी, उन्होंने खरीदा होगा, बहुत सारे होते हैं जिज्ञासु। उसके बाद उन्होंने सीधा यहां पर लिखा है कि यह ग्रंथ है या क्लेश है, आचार्य जी प्लीज मार्गदर्शन करें। मैं यहां पर एक बहुत अच्छी बात आपको बता देना चाहता हूं कि ये समस्या उनके साथ ही नहीं, हो सकता है ये समस्या आपकी भी हो, हो सकता है कि आपके मन में भी ऐसा प्रश्न उठता होगा, या खासकर जो ज्योतिष जिज्ञासु हैं, ज्योतिष के विद्यार्थी हैं, ज्योतिष में अध्ययन कर रहे हैं, ये उनका एक बहुत सामान्य प्रश्न हो सकता है। क्योंकि प्रारंभिक चरण में जब हम भी अध्ययन कर रहे थे ज्योतिष का, तो हमने भी मानसागरी पुस्तक पढ़ी थी और उस समय मानसागरी को पढ़ करके हमारे मन में भी यह संकल्प होता था, कई बार ये विचार उठता था। तो इसलिए इस पर कार्यक्रम मुझे लगा कि बनाना बेहद जरूरी है। मैंने उनको भी आश्वासन कमेंट में दिया उत्तर में कि अवश्य हम इस पर जरूर चर्चा करेंगे। तो आप इसको समझें कि वो क्या कहना चाह रहे हैं। उन्होंने कहा कि ये ग्रंथ है या क्लेश, क्योंकि मानसागरी में जिस प्रकार से इनके फल को बताया गया है युतियों को, वह ऐसी युति का फल कि जिसमें मानसागरी कह रही कि बिल्कुल खराब युति है, और हमने उन लोगों को बहुत अच्छा जीवन जीते हुए देखा। और उसके विपरीत जहां अच्छा लिखा हुआ है, हो सकता है वहां बहुत खराब भी देखने को मिल रहा होगा। तो ये समस्या क्या है, इसका उनके सामने ये समस्या थी, उन्होंने कहा मार्गदर्शन करें। तो मैं हमारे श्रीमान एसपीपी, आपका नाम इसमें ये शो हो रहा है, आपका नाम क्या मुझे पता नहीं है, और आपके साथ में तमाम दर्शक जो हमारे रेगुलर व्यूअर्स हैं, जो लगातार ज्योतिष जिज्ञासु हैं, हमारे स्नेही बंधु हैं, जो कार्यक्रम को देखते हैं, ज्योतिष के प्रति जिनकी आस्था निष्ठा है, तो वो इस बात को समझें कि उनके मन में ये संकल्प क्यों था, ये मन में ऐसा प्रश्न क्यों उठा और ऐसी जो समस्याएं हैं वो हमारे आगे क्यों आ रही हैं। सबसे अच्छा तो सबसे पहले मैंने मार्गदर्शन जो उन्होंने यहाँ पर शब्द को मेंशन किया कि मार्गदर्शन करें, अब यही बात होती है, क्योंकि पुस्तक जब हम खरीद करके लाते हैं और पुस्तक हम जब पढ़ते हैं तो पुस्तक से बहुत सारी बातें हमारी समझ में नहीं आती हैं, समझ रहे हैं? क्योंकि हमारे पास किताब तो होती है, लेकिन हम पढ़ने कहाँ जाते हैं? स्कूल में टीचर पढ़ाता है, पढ़ना हमें भी आता है, लेकिन उसी बात को टीचर पढ़ करके और हमें समझाता है, ठीक है ना। मानसागरी में भी ठीक इसी प्रकार से अध्ययन कर लिया, पढ़ लिया उन्होंने, लेकिन बात समझ नहीं आई, और समझ आने तो बहुत दूर की बात है। उन्होंने कहा ये जिसकी यहाँ पर भर्त्सना कर रहा है मानसागरी, वही चीज बेहतर है, उन्हीं को हमने अच्छे जीवन जीते हुए देखा। तो इसका प्रमुख कारण मैं आपको बता दूं, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि जो आप युतियों की तमाम वीडियोस यूट्यूब पर देखते हैं या फिर जो गूगल पर सर्च करके जो आर्टिकल पढ़ते हैं, उनका वास्तविकता यह है कि कुंडली अध्ययन या युतियों के फल से कोई मतलब नहीं है। आप किसी भी अच्छे चैनल या अच्छे जो आर्टिकल हैं उनके डिस्क्लेमर को पढ़ेंगे तो आप इस बात को बहुत अच्छी तरह में समझ जाएंगे, क्योंकि वहां पर उसका उद्देश्य कुछ और होता है, चाहे वो वीडियोस हो या फिर आर्टिकल हो। मैं यहाँ पर स्पष्ट उसको खुल करके नहीं कह रहा हूं, लेकिन आप समझदार हैं, सब समझ रहे होंगे मेरी बात। इसलिए हम इस बात को, हमने भी जब युतियों पर चर्चा की तो इसीलिए हमने मानसागरी को आधार रखा, क्योंकि हम आपको वो ऐसी कोई भी बात नहीं बताना चाहते हैं जो आपके, आपको संशय में डाले। और इसीलिए इनका ये जो प्रश्न है ये बहुत सार्थक है। आज बहुत गंभीरता से इस बात को समझें। अगर वीडियो आज भी स्किप करेंगे तो फिर आपकी बात समझ में नहीं आएगी। उन युतियों का कोई भी अर्थ या कोई भी फल उस प्रकार से जो आप समझ रहे हैं वो वास्तव में वैसे है ही नहीं। अब ऐसा क्यों? चाहे आप किसी भी पुस्तक का, आप जातका ब्राह्मणम का पढ़ लीजिए, आप मानसागरी का पढ़ लीजिए, आप पाराशर संहिता का पढ़ लीजिए, आपको मैच करता हुआ मिलेगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि वास्तविकता है कि जब हम कुंडली अध्ययन करते हैं तो उनके सूत्र कुछ और होते हैं।
हमें उसके फल को समझने के लिए कुछ और चीज का आश्रय लेना पड़ता है, जबकि हम युतियों के सीधे सीधे फलादेश को जो हम पढ़ रहे होते हैं उनकी सीधी जो डेफिनेशन है वो उससे मैच नहीं खाती है। आप समझ रहे हैं? मैं आपको एक उदाहरण देकर समझाता हूं। मान लो कि हम यहां से एक ऋषिकेश या आपके शहर का कोई भी फलादेश कर रहे हैं। <clears throat> हम कह रहे हैं कि त्रिवेणी घाट कैसा है। अब आपने त्रिवेणी घाट की खूब खूबियों को गिनाया, समझ रहे हैं। लेकिन अगर हम पूछें कि ऋषिकेश की स्थिति कैसी है, तो आपको लग रहा है कि नहीं, ऋषिकेश में तो बहुत सारी ऐसी भी जो गली मोहल्ले हैं जहां बहुत ज्यादा दिक्कतें हैं, जहां बहुत ज्यादा कूड़ा कचरा पड़ा हुआ है, गंदगी फैली हुई है। लेकिन हम त्रिवेणी घाट के जो सौंदर्य का वर्णन कर रहे हैं तो वो झूठ तो नहीं है, वह भी उचित है। वहां पे सौंदर्य है, वहां पे बहुत अच्छा है, वो बहुत अट्रैक्शन वाला है, वहां पे लोग आते हैं, शांति पाते हैं। लेकिन गली के उस नुक्कड़ पे जहां गंदगी पड़ी है वह भी ऋषिकेश का एक हिस्सा है। तो इसलिए हम दोनों को मैच करके जब आ, किसी बात को कहेंगे, ऋषिकेश के बारे में कहेंगे, तो ऋषिकेश में ये कोना भी है और वो कोना भी है। इसीलिए ज्योतिष में जब हम किसी भी युति की बात करते हैं तो हम एक युति की बात कर रहे हैं, यानी हम एक त्रिवेणी घाट वाले पैलेस की बात कर रहे हैं कि वो बहुत खूबसूरत है, बहुत अच्छा है। लेकिन वो उस गली के उस नुक्कड़ में रहने वाले व्यक्ति से पूछो जो वहां रह करके बीमार पड़ गया। तो यही प्रश्न इनका भी है, कहा हमने उन लोगों को बहुत अच्छे जीवन जीते हुए देखा है जिनकी मानसागरी ने भर्त्सना करी है। तो मानसागरी उस कोने की बात कर रहा है, इसीलिए आपको ये वाला कोना समझ नहीं आया। इसीलिए जन्म, जब भी हम जन्म कुंडली फलादेश की बात करते हैं या जब भी हम उसके फल को समझने की बात करते हैं तो सिर्फ एक युति, इसीलिए मैंने हर वीडियो के स्टार्टिंग में कहा है, आप जितनी युति की वीडियो सुनेंगे उसमें मैंने स्पष्ट कहा है कि ये आपकी कुंडली का फलादेश नहीं है। और इसीलिए अक्सर उनमें जब कमेंट होती है नीचे तो मैं देखता हूं कि लोगों का यह प्रश्न रहता है कि नहीं ये तो बिल्कुल मैच नहीं करा है। बहुत सारे लोग कहते हैं बहुत अच्छा है, उसमें तो कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि नहीं ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि उनको गलत लगेगा ही वो। इसीलिए हम स्पष्ट उस हर वीडियो में स्पष्ट किया है कि ये आपकी कुंडली का फलादेश नहीं है, क्योंकि आपकी कुंडली के अंदर और भी योग हैं, आपकी कुंडली के अंदर जो ग्रह दशाएं चल रही हैं, आपकी कुंडली के अंदर जो आपका गोचर चल रहा है, आपका फलादेश उसके हिसाब से होगा। आपकी योगिनी दशाएं क्या बता रही हैं, आपकी गोचर की दशाएं क्या बता रही हैं, आपका गोचर का हॉरोस्कोप क्या कह रहा है, आपके इस वर्ष का जो चार्ट है वो क्या बता रहा है, ये सारी चीजें जब हम एक साथ अध्ययन करेंगे और इस रूप में हम इसका फलाफल समझने का प्रयास करेंगे, तब हमें वो फल स्पष्ट रूप से समझ में आएगा, वरना फिर इसी प्रकार की भ्रांतियां बनी रहती हैं। और इसीलिए हर वीडियोस के प्रारंभ में हमने कहा है कि यह सिर्फ एक सूत्र का फल है, किसी कुंडली का फलादेश नहीं है।
अब आप समझ रहे होंगे, आशा कर रहा हूं, करता हूं कि आपका जो आज का कार्यक्रम है वो काफी सार्थक होगा। आप समझ चुके होंगे इस बात को। जब भी आप किसी थंबनेल को देख करके अट्रैक्शन को, अट्रैक्टिव थंबनेल को देखते हैं और आपको लगता है कि नहीं यार ये हमारे बहुत काम की चीज, क्योंकि हम अच्छा ही देखना चाहते हैं, हम अच्छा ही सुनना चाहते हैं, बुरा तो हम वैसे भी नहीं सुनना चाहते, और मानसागरी में बुरा लिखा है तो हमें अच्छा लगता ही नहीं है। जबकि मानसागरी एक ऐसी पुस्तक है कि जो हर ज्योतिर्विद जिनका ज्योतिष से मतलब होगा, अब वो बात अलग है कि हम कहीं से चल करके आए और कहीं हमने देखा कि ज्योतिष में बहुत अच्छा पैसा, तो हम ज्योतिष में प्रवेश करके, वो विषय अलग है। लेकिन जो प्रारंभिक चरण से ज्योतिष पढ़ करके जो ज्योतिषी होगा वह निश्चित रूप से मानसागरी पुस्तक से परिचित होगा, वह उसने पढ़ा होगा और वो उसको निश्चित रूप से उसका अनुमोदन करता होगा। ठीक इसी प्रकार से जब हमने विंशोत्तरी महादशाओं पर चर्चा किया तब भी हमने बहुत विस्तार से विंशोत्तरी महादशा के फल को बताया, और विंशोत्तरी महादशाएं भी इसी प्रकार से फल कथन है, क्योंकि हम जो जिस प्रकार से समझ रहे हैं उस प्रकार से वो दशाओं का फल देते ही नहीं है। वो आपकी कुंडली में वह ग्रह कैसा है उसके आधार पर आपको फल मिलेगा। और हम देखते क्या है, हमने गूगल पर सर्च मार दिया, कोई आर्टिकल पढ़ लिया, हाँ जी बृहस्पति की दशा अच्छी होती है, लेकिन हमने कई बार आपको यह भी बताया कि बृहस्पति की दशा ही सबसे खराब हो जाती है जीवन काल में। बृहस्पति की दशा ही कई ऑपरेशन करा देती है। और खासकर जिस कार्यक्रम में मैंने चर्चा किया था कि सबसे शुभ ग्रह कैसे बन गया सबसे अशुभ, उसमें मैंने देवगुरु बृहस्पति और शुक्र दो बहुत शुभ ग्रहों की बात की है कि सबसे अशुभ फल देने में यह इनकी भूमिका होती है। शनि राहु केतु जैसे ग्रह जिनको लोग देखकर घबराते हैं, उनकी दशाओं में लोग राजा बन जाते हैं। अर्श से, फर्श से जो है अर्श तक पहुंचाने का काम करते हैं। इसीलिए कभी भी ज्योतिष के किसी पहलू को समझें तो उसको सहज लेकर ना चले, उसके अनेक अनेक पहलुओं और अनेक अनेक सूत्रों पर एक साथ स्टडी के साथ आप आगे बढ़ेंगे तो आपको फल समझ में आएगा। तो आशा करता हूं आज का कार्यक्रम आपके लिए बेहद अच्छा और आपके लिए संशय छेदन वाला रहा होगा। मिलते हैं फिर तमाम ज्योतिष और अध्यात्म ऐसे ही कुछ खास कार्यक्रम साथ। तब तक हमें दीजिए इजाजत। धन्यवाद।